नमस्कार, ओम शांति। मैं हूं अजय सिंह सिसोदिया, आप देख रहे हैं mplive न्यूज़ और अब हम चर्चा करने जा रहे हैं, इवन हम बहुत अभिभूत हैं कि हमारे चैनल पर पहली बार आ रही हैं वरिष्ठ राजयोगिनी बीके शारदा बहन जी। बहन जी, पहला सवाल, बाबा मिलन, आपकी आवाज़, आपका मंच संचालन, ये सब एक हो गया है, तो ये कैसे शुरू हुआ?
जब ब्रह्मा बाबा व्यक्त हुए और उसके बाद हमारी आदरणीय हृदय मोहिनी दादी जी में बाप दादा की प्रवेशता प्रारंभ हुई और पहले पहले ओम शांति भवन में ये कार्यक्रम हुआ करता था, लेकिन जब आबू रोड शांतिवन में ये कार्यक्रम प्रारंभ हुआ तब से लेकर के आदरणीय दादी प्रकाश मणि जी, जो इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय की मुख्य प्रशासिका थी, आपने ये जिम्मेवारी मुझे दी कि जो भी भाई बहन आते हैं उन भाई बहनों को डिसिप्लिन से हॉल में बिठाना, उनको डायरेक्शंस देना और उसी अनुसार उस हॉल के अंदर भी एक बहुत साइलेंस का वातावरण बनाए रखना, जिस हॉल में पच्चीस हज़ार भाई बहन होते थे। और मैं समझती हूँ और अनुभव करती हूँ ये बड़ों की विशेष दुआ और परमपिता परमात्मा शिव बाबा की एक विशेष आशीर्वाद मुझ आत्मा पर रही, जो इस कार्य को आज भी सफलतापूर्वक संपन्न कर रही हूँ।
बहन जी, जब आप बाबा मिलन के समय मंच संचालन करती, क्योंकि बहुत खूबसूरत आवाज़ है आपकी, हम लोग भी सुनते रहते हैं अक्सर अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर, वहाँ पे मंच संचालन या आप जब भी कुछ बोलती हैं और बाकी जगहों पर जब आप कुछ कहती हैं तो उसमें कुछ फ़र्क होता है?
ऑब्वियसली थोड़ा अंतर ज़रूर होगा, क्योंकि वो स्थान एक ऐसा स्थान है जहाँ उसके हर स्पंदन में एक आध्यात्मिकता झलकती है, टपकती है। सारा वायुमंडल एक साइलेंस से, आध्यात्मिक शक्ति से और सभी के अंदर जो एक पवित्रता की शक्ति है, वो पवित्रता की तरंगों का वातावरण चारों ओर फैलता है। और उस समय स्वयं मैं अपने आप को भी बहुत हल्का महसूस करती हूँ और वातावरण भी इतना हल्का हो जाता है, जो भाई बहनों को जो भी सूचना दी जाती है वो बहुत सहज रीति से अपने हृदय से उसको स्वीकार करते हैं। और बाहर जब अन्य स्थानों पर कोई भी कार्यक्रम होते हैं, वहाँ भी मंच संचालन का कार्यक्रम अवश्य करती हूँ। उन्हों की विशेष रिक्वेस्ट के ऊपर वहाँ के वातावरण में, क्योंकि उस वातावरण को बनाया जाता है और उसको बनाए जाने के लिए शब्दों का चयन, जो मनुष्य आत्माएं सामने बैठी हैं उनकी भावनाएं क्या हैं, उनके वाइब्रेशंस क्या हैं, उनको देखते हुए उनके अंदर एक आध्यात्मिक जागृति को पैदा करना कि ये आध्यात्मिकता हमारे जीवन का एक अमूल्य अंग है, जो आध्यात्मिकता मनुष्य जीवन को एक मानसिक शांति, एक खुशी, एक आनंद, एक सद्भावना का संचार उसके अंदर करती है, जो जीवन में सत्यता और ईमानदारी को लाने का एक बहुत सुंदर प्रयास है।
तो सत्यता और ईमानदारी को लाने का बहुत सुंदर प्रयास है बाबा मिलन। इस।